इस वीडियो को शुरू करने से पहले मैं आपसे कुछ बातें क्लियर करना चाहता हूँ और कुछ भविष्य में जो वीडियो आने वाली है उसके बारे में इन्फॉर्म करना चाहता हूँ। कोई इंटरेस्टेड होगा तो बना रहेगा। जो अभी हाल ही में किसानों का मुद्दा चल रहा था, दिखाया जा रहा था कि किसान बहुत प्रोटेस्ट कर रहे हैं। वैसे मैंने वीडियो बना दी थी कि क्या क्या मुद्दा है एक्चुअली में, और मैं चाहता हूँ कि वो वीडियो अभी भी अगर लोग शेयर करें, किसानों तक पहुँचाएँ, सरल भाषा में जितना उनको समझा सकते हैं समझाएं कि विरोध की कोई बात नहीं है। तो वो वीडियो लिंक दे दूंगा डिस्क्रिप्शन में, आप देखिएगा, शेयर करिएगा। दूसरी चीज़ ये कि उस मुद्दे को ज़मीनी स्तर पे किसानों से पूछने के लिए मैं एक दिन जाने वाला हूँ और एक्चुअली ग्राउंड पे जहाँ खेती होती है, जहाँ ज़्यादा तादाद में कुछ लोग मिल जाएंगे जिनको थोड़ी बहुत नॉलेज अगर होगी, नहीं होगी तो उनको नॉलेज दूंगा, जिस तरीके से भी उनसे पूछूंगा कि आपके इस पर क्या विचार हैं, आप पहले क्या करते थे, अब क्या कर सकते हैं, आपको पहले सहूलियत थी, अब होगी, क्या है क्या नहीं है, और उनकी सारी कठिनाइयाँ जो भी वीडियो के फॉर्म में सामने लाऊंगा। तो कोई नया है तो सब्सक्राइब कर लेना। अब शुरू करते हैं आज का मुद्दा। मैं ऐसे ही इंस्टाग्राम पे, फेसबुक पे थोड़ा एक्टिव रहता हूँ, तो मुझे कुछ चीज़ें देखने को मिलती हैं तो मैं डाउनलोड करके रख लेता हूँ और उस पर अगर बात करनी होती है, उस पर वीडियो बनाना होता है तो मैं उसमें बाद में बनाता हूँ। तो मुझे वैसे ही एक वीडियो दिखी जिसमें एक व्यक्ति अपने कैमरे से शूट कर रहा है, आपको मैं पूरी क्लिप दिखा दूंगा, और उसमें दो लोग भगवा वस्त्र पहन के भिक्षा मांगने निकलते हैं, खाना वाना कुछ भी मिल जाए। तो उस भेष में तीन लोग, शुरुआत में आपको दो दिखेंगे, बाद में एक और दिख जाएगा, तो दो से तीन लोग हैं जो अपने आप को उस वक्त तो बताते हैं कि हम आ, हिंदू ही हैं, ये नाम है वो नाम है, लेकिन जब व्यक्ति बाद में और प्रेशराइज करता है, धमकाता है, तो उनके नाम भी पता चलते हैं और वो लोग अपने मुंह से वो नाम लेते हैं जो उनके असली नाम है, और फिर व्यक्ति कहता है कि पुलिस स्टेशन ले जाएंगे वगैरह वगैरह। तो मैं पहले चाहता हूँ आप ये क्लिप देख लें ताकि आप मेरी आगे की बातों को इस क्लिप से रिलेट कर पाएँ।
बैठो यहीं बैठो बैठो तुम लोग।
हाँ बैठा हैं भैया, तो चोरी किए हैं बाबू, हम सब घूमते हैं।
बैठो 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 तुम लोग।
बैठा तो भैया, कोनो चोरी करी थे बाबू।
क्या नाम है? नाम बताओ।
दीवान।
दीवान नहीं, सही नाम बताओ।
बस यही नौवा है भैया, झूठ बोली था।
तुम्हारा क्या नाम है?
अली हुसैन नाम।
क्या नाम है?
अली हुसैन। झूठ बोलते हैं।
तुम लोग ये हिंदू का चोला पहन काहे मांग रहे हो?
नहीं, हम सब मांगते हैं बाबू, सब हाँ
नहीं मांगते हो मादर चोद, हिंदू का चोला पहन के मांगोगे भोसड़ी के? हैं? मांगते हो तो हिंदू का भेष बन के मांगोगे?
नहीं, हम सब ऐसे ही मांगते हैं भैया।
नहीं ऐसे क्या मांगते हो? तुम्हारा नाम क्या, क्या नाम बताए?
दीवान।
दीवान कौन सा नाम होता है? आधार कार्ड दिखाओ।
आधार कार्ड नहीं रखे हैं बाबू, झूठ बोलेंगे आपसे।
तुम्हारे पास आधार कार्ड है? कहाँ घर, कहाँ रहने वाले हो?
या टिकरिया।
टिकरिया कहाँ है?
या का सालपुर टिकरिया भैया।
जिला कौन सा है?
गोंडा।
ठीक है, हम पुलिस बुला रहे हैं, ठीक है ना? तुम लोग अपना जो है सही एड्रेस और सही पहचानने वाले को बुलाओ।
हम्म।
बात समझ में आ रही ना?
और नहीं चलो कोतवाली तुम लोग, चलो गाड़ी बैठो, चलो।
चलो कौन भैया कोनो किए हैं बाबू अरे बड़को चलो तो हम अपने गांव ले चली अब का कही।
हाँ चलो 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 गाड़ी बैठो, चलो चलो गांव में नहीं चलो तुम कोतवाली, चलो बैठो गाड़ी पाओ, आओ बैठो
अरे बाबू कौन वहाँ कुछ किए हैं बाबू?
गाड़ी बैठो, चलो कोतवाली हमारे साथ। तुम्हारा क्या नाम है?
सुड्डू।
हैं?
सुड्डू।
सुड्डू। हिंदू हो कि मुसलमान?
तुका का लागत है भैया हमार कोनो का गलती भवाए बताइए।
जो जो हम सब
गलती नहीं हुआ है, जो पूछ रहे हैं उसको बताओ, हिंदू हो कि मुसलमान?
अब बताए तो बताए तो सुड्डू।
सुड्डू मतलब हिंदू हो कि मुसलमान?
मुसलमान है।
मुसलमान हो ना?
हाँ।
तुम लोग हिंदू के भेष में भीख मांगोगे?
अरे तो क्या हो गया भैया?
अरे
तो क्या हो गया हम
आ, आप तो हम चोरी
क्या हो गया?
हमें
कर रहे हैं।
नहीं चोरी नहीं, चोर चोर तो हो, और कौन सा चोरी करोगे?
हम सुनो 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 बात, अरे समझो, देखो हम
ये क्या हुआ बाबू, काहे मार रहे बिना फालतू?
चलो।
मुद्दा आप लोगों को लग रहा होगा बहुत छोटा सा मुद्दा है, ये मुद्दा छोटा नहीं है। ये आप ये पहले बहुत समय से पहले से एक कल्चर चला आ रहा है, बहुत समय से हमारे समाज में, एंशंट की बात कर रहा हूँ, एंशंट समाज की बात कर रहा हूँ कि जो साधु संत समाज था वो उनकी उनकी कोई घर की कोई कमाई नहीं होती थी, वो ऐसे दर दर इधर उधर होके उनका पालन पोषण समाज करता था, उनको बिठा के खिलाना पिलाना, सम्मान देना, कभी ठहरा देना वगैरह वगैरह ऐसे। तो पूरे देश में टहलते थे, रोम करते थे, हर जगह ज्ञान बांटते थे, पूरे मतलब समाज को चलाने का काम एक तरीके से ग्राउंड लेवल पे वही करते थे, शिक्षा देना, ट्रेनिंग देना, हर तरीके की चीज़ें। तो जब वो इधर से उधर फ्रीली रोम करते थे तो खाना पीना लोग प्रोवाइड करते थे। आज वो इस तरीके से बन गया है कि हाँ, जो लोग नकली भी हैं, मतलब हिंदुओं में भी जो लोग नकली हैं वो सिर्फ इसलिए, मतलब वो किसी काम के लिए नहीं, बस सीधा बस ऐसे भीख मांगने के टाइप ऐसे घूमते फिरते रहते हैं। तो लोगों का क्या है, लोग अपने ह्यूमैनिटेरियन बेसिस पे दे देते हैं कि भाई ठीक है, इंसानियत के नाते दे देना चाहिए, खिला देना चाहिए, तो लोग करते हैं। तो अभी ये जो इंसिडेंट निकला है इसमें मुसलमान हिंदू बन के भीख मांग रहा है। अब मैं, मैं पहला सवाल तो ये, क्यों भाई अल्लाह के नाम पे भीख नहीं मिल रही क्या? मिलनी चाहिए ना, फेमस तो वही है। मैंने अब ये कम सुना है कि भगवान के नाम पे भीख दे दे, मैंने ये ज़्यादा सुना और इस चीज़ को पिक्चरों में भी यूज़ किया जाता है कि अल्लाह के नाम पे दे दे बाबा वगैरह वगैरह। तो मुझे लग नहीं रहा है कि अब अल्लाह के नाम पे भीख मिल रही है। भीख मिलनी मुश्किल हो गई है bharat में, क्योंकि पाकिस्तान को भी नहीं मिल रही ना भीख अल्लाह के नाम पे, अरब वर्ल्ड से, अमेरिका से, और चाइना तो नौकर बना के रखा ही है। इस चीज़ पे मैं बहुत क्रिटिसिज्म नहीं करना चाहूँगा, लेकिन शर्म आनी चाहिए, शर्म से डूब मरना चाहिए कि आपके समाज में जो लोग ऐसे हैं वो क्या सोच के करते हैं, क्यों करते हैं, और तब उनका मजहब भ्रष्ट नहीं होता? तब उनको नहीं लगता कि हम अल्लाह के अलावा किसी और की इबादत करने के लिए या फिर किसी और के आ, फेथ को, बिलीफ को अपना रहे हैं जस्ट बिकॉज भीख मांगनी है। अगर आपको पेट ही पालना है तो वैसे लोग जैसे वीडियो में थे वो काफ़ी सही एज के थे, वो कुछ भी काम धाम कर सकते थे। मैंने देखा है लोगों ने अस्सी अस्सी नब्बे नब्बे साल के लोग रोड पर छोटी छोटी किताबें बेच रहे हैं, चश्मे बेच रहे हैं, जूते पॉलिश कर रहे हैं, जस्ट बिकॉज सम्मान से वो कमाएं और पेट भरें। लेकिन इतने सही उम्र के लोग भगवान के नाम पे भीख मांग रहे हैं। भीख तो भीख होती है, आपको भगवा धारण करने की क्या ज़रूरत थी? इसका लॉजिक मुझे भी समझ में नहीं आया। या फिर आप हिंदू समाज को बदनाम करना चाहते हैं कि देखो ऐसे ही होते हैं ये लोग, तो आपको तो मन में कोई खेद नहीं होगा अगर आपको कोई इंसल्ट करे, क्योंकि आप तो इनडायरेक्टली किसी और की इंसल्ट कर रहे हैं। खैर, मेरा काम था कि इस वीडियो को आपके सामने लाना, जो चीज़ें हैं उसको बताना, आपको अवेयर करना कि आप अवेयर रहिए कि कभी भी किसी को भी ऐसे लोग आपको अगर संदेह हो, संदिग्ध लगें, तो आप पहले पूरा अच्छे से उनसे पूछताछ करिए, उनको पुलिस के हवाले करिए। मतलब अगर आपको लगे कि सब ठीक है तो ओके, मतलब आप शकल देख के तो नहीं बता सकते, लेकिन कभी-कभी कुछ लोग वेशभूषा बदल लेते हैं, लेकिन जो अपना अटायर है, दाढ़ी मूछ ये सब, जो उनका अपना कल्चरल अटायर है, अपना जो पुराना जिससे मजहबी जो अटायर है, उसको वो लोग छोड़ते नहीं हैं, तो आप पहचान लेंगे। और सबसे अच्छी बात हमारे समाज की ये मुझे लगती है कि इन लोगों को भगवान के नाम पे भीख मांगने की ज़रूरत नहीं है, इनफैक्ट अल्लाह के नाम पे भी भीख मांगने की ज़रूरत नहीं है। अगर ये जेन्युइनली भी कहीं भी किसी के भी दरवाजे पे खटखटा के खाना मांग देंगे तो हमारा समाज मना नहीं करता है, बिल्कुल मना नहीं करता है। हम ये भारत उस संस्कृति का देश है कि हमने हमेशा भूखों का पेट भरने को ही धर्म समझा है। खैर, इस वीडियो में इतना ही। आ, और आगे इसको बढ़ाना हो, अवेयर करना हो तो इस वीडियो को शेयर करिए, अपना पॉइंट ऑफ व्यू कमेंट बताइए। अच्छा लगा तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करिएगा। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।